हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का Quality Education के इस लर्निंग प्लेटफॉर्म पर। और आज के इस सेशन में हम ये जानेंगे कि आपके लिए REET का एग्जाम आखिरकार इतना महत्वपूर्ण क्यों है और कंपैरेटिवली ये एग्जाम इतना आसान क्यों है, इस पर भी देखेंगे। यदि आप सही से एनालिसिस करेंगे, बिल्कुल ईमानदारी से इसका विश्लेषण करेंगे, तो ये आप पाएंगे कि आपके सामने ये बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है। इतने बड़े पद कई सालों में कई बार में एक बार ही आते हैं और यदि आप अपने प्रयासों को, अपने रणनीति को, अपनी तरफ से थोड़ा सा एक्स्ट्रा एफर्ट लगाएंगे तो मैं कह रहा हूं ये बहुत ही सरल एग्जाम है, आप इसको बहुत आसानी से क्रैक कर लेंगे। अब आप कहेंगे कि सर ये हो सकता है आपको लगता है सरल है, आप मेरी बात क्यों सुनेंगे? इसके लिए मैं आपको बताऊं कि मैं खुद एक सामान्य औसत पारिवारिक पृष्ठभूमि से हूं और औसत शैक्षणिक जो मेरा बैकग्राउंड है वो भी ऑन एंड एवरेज रहा। इसके बावजूद मैंने पहले प्रयास में 2012 में ये जो अब REET हो रही है वो आरटेट होती थी उस, और उसके बाद जो कंपटीशन एग्जाम था वो फाइट किया और पहले ही प्रयास में अच्छे अंकों से मेरा सिलेक्शन भी हुआ। उसके बाद 2012 से 2021 तक मैं खुद तृतीय श्रेणी अध्यापक के पद पर कार्यरत था। तो मुझे लगता है यदि मैं कर सकता हूं तो आप क्यों नहीं कर सकते, आप 100% कर सकते। अब मैं आपको इस सेशन में कुछ ऐसे फैक्ट्स बताऊंगा जिससे ये प्रूव हो जाएगा कि आप लोगों को लगेगा कि ये एग्जाम बहुत आसान है। अब आप लोगों को ये भी लगेगा कि सर हमें कई महीने तैयारी करते हो गए, हम अपनी रणनीति क्या होगी, इसके लिए मैं आपको लगातार सेशन लेकर के आता रहूंगा। लेकिन इस सेशन में हम केवल ये जानेंगे कि ये एग्जाम कैसे आसान है, कंपेरेटिवली इसको कैसे क्रैक किया जा सकता है। तो आइए एक एक बात पे हम लोग डिस्कस करते हैं। देखिए, सबसे पहला इस एग्जाम की इंपॉर्टेंस कितनी है, इस एग्जाम की महत्ता कितनी है आप लोगों के लिए, वो मैं बताऊं। देखिए, इसमें एक ही एग्जाम है और एक ही एग्जाम के बाद आपकी नौकरी पक्की हो जाएगी। आपका ढाई घंटे का पेपर है और ढाई घंटे में यदि हम बात करें, दो घंटे तीस मिनट में 150 मिनट होते हैं और 150 ही आपके प्रश्न हैं। इस समय मैनेजमेंट कैसा हो इस पर भी अलग सेशन लाया जाएगा, लेकिन ढाई घंटे के एग्जाम में आप इसकी इतनी बढ़िया तैयारी कर सकते हैं कि ढाई घंटे का एग्जाम और आपकी नौकरी पक्की। इसके अलावा आपको कुछ नहीं करना है, कोई इंटरव्यू नहीं, उसके बाद कोई और नहीं। इसके बाद यदि हम इसकी कंपैरेटिवली तुलना करें आरएस से, अब आप कहोगे सर आरएस से क्यों करें, आरएस तो अपने आप में बहुत बड़ी पद होती है, है ना, उसका अलग रुतबा होता है, शिक्षक का इससे तुलना क्यों हो, इस पर भी हम बात करेंगे। देखिए, थोड़ा सा धैर्य रखिए। यहां पर आपको एक ही एग्जाम और नौकरी पक्की। इसमें आपको पहले प्रीलिम्स देना है, फिर मेंस लिखना है और फिर इंटरव्यू देना है। हर स्तर पर आपको फिल्टर होकर के आगे जाना है। मैं इसलिए बता रहा हूं कि मैंने दोनों नौकरियां की है। मैं अब अभी आरएस में सबऑर्डिनेट पर हूं और मैं पहले टीचर था। टीचर रहते हुए मैंने ये जो है इंटरव्यू एग्जाम दिए हैं और मैंने आरएस के तीन इंटरव्यू दिए हैं। तीसरी बार में मेरा अभी सबऑर्डिनेट सर्विस में चयन हो चुका है। अब मैं आपको बताऊं, इसके बाद आपको इसकी बात करें तो इसके साथ साथ आप आगे की तैयारी कर सकते हैं, इतना समय आपको खूब मिलेगा।
इसके साथ साथ आप आगे की जो आपकी तैयारी है, अब आप कहेंगे कि सर आगे की तैयारी कैसे, यदि आप सेकंड ग्रेड बनना चाहते हैं, फर्स्ट ग्रेड बनना चाहते हैं, स्कूल लेक्चरर के अलावा कॉलेज लेक्चर की तैयारी करना चाहते हैं, नेट करना चाहते हैं या प्रशासनिक पदों में आना चाहते हैं, तो स्कूलिंग के समय के अलावा आपको पढ़ने का खूब सारा समय इसमें मिलता है। दूसरे, इसके बाद यदि हम बात करें तो यहाँ मेरिट का कोई फर्क नहीं पड़ता है, यानी कि यदि आप टॉप आ गए मेरिट में तो भी आप शिक्षक बनेंगे और यदि आपका चयन अंतिम स्थान पर हुआ तो भी आप शिक्षक बनेंगे। फर्क इतना पड़ेगा कि जब आपकी पोस्टिंग होगी तब आपको जिले में दूर जाना पड़ेगा। तो प्रयास यह रखें कि अपने अच्छे अंकों के साथ ही आपका चयन हो। आरएस में बात करें तो यदि आपकी टॉप मेरिट है तो ही आप एसडीओ या आरपीएस बन पाते हो। यदि आपकी नीचे की मेरिट है तो आप एल टेन की नौकरी जो सबऑर्डिनेट सर्विस में है वो प्राप्त करते हो। अब आपको ध्यान होना चाहिए कि जिस की तैयारी आप कर रहे हैं उसका जो वेतनमान है वो एल टेन है, छत्तीस सौ ग्रेड पे के इक्विवेलेंट है और आर एस सबऑर्डिनेट में भी यही ग्रेड पे है, यही वेतनमान है। तो एक ही समान बराबर, बराबर का वेतनमान आप यदि दोनों एग्जाम की कंपेरेटिवली देखें तो इतने सारे एग्जाम के बाद भी यदि चार पाँच नंबर का जो खेल है, पाँच से दस नंबर का जो खेल है, ये नंबर आपके कम आए तो आप इसी ग्रेड पे पे नौकरी करेंगे और इस एक ही एग्जाम में आपको क्रैक करने के बाद एल टेन की जो नौकरी है वो मिल जाएगी। तो हुआ ना ये कंपेरेटिवली आसान है कि नहीं। अब आपको मैं और अच्छे से फैक्ट पे इस पे बताऊं, कितना बड़ा अवसर है आपके पास, कितना बड़ा अपॉर्चुनिटी है इसके, इसको एग्जाम को लेकर के आपके पास। कुल पद कितने हैं? इकतीस हजार पद है आपके पास। इतने बड़े पदों में आपका चयन होना थोड़ा सा आसान है। आरएस की बात करें कंपेरेटिवली तो आरएस में एक हजार पद आते हैं। मैं इसको यदि यहां पर तुलनात्मक रूप से बात करूं, आरएस में एक हजार पद आते हैं, अधिकतम एक हजार पद आते हैं, उसके लिए भी चयन होता है। इसमें इकतीस हजार पद आपके आए हुए हैं। यहाँ मेरिट का कोई फर्क नहीं पड़ेगा, पहले आओगे तो भी वही शिक्षक बनोगे, अंतिम आओगे तो भी शिक्षक बनोगे। इसमें पहले आओगे तो एसडीओ बनोगे, अंतिम आओगे तो सबऑर्डिनेट में बनोगे। उसके बाद यहाँ पर एक ही एग्जाम, अब इस एग्जाम में आपके REET level 1 की बात करें तो लेवल वन में लगभग लगभग दो लाख तीन हजार लोग स्टूडेंट्स जो पास है, और REET level 2 की बात करें तो लगभग लगभग छह लाख तीन हजार स्टूडेंट्स पास है। यहाँ बात करें तो प्री में आपको जो फॉर्म भरे जाते हैं ऑन एन एवरेज पाँच लाख फॉर्म भरे जाते हैं, उसमें से चार लाख अस्सी हजार स्टूडेंट्स को फेल कर दिया जाता है मेंस के लिए। केवल मेंस के लिए लगभग लगभग पोस्ट का पंद्रह गुना यानी कि बीस हजार विद्यार्थी ही पास किया जाते हैं। बीस हजार विद्यार्थी पास होने के बाद इनका फिर मेंस होता है, मेंस के बाद मेंस का रिजल्ट आता है तो इंटरव्यू के लिए कॉल होता है।
तो यहाँ से 18,000 लड़कों को फिर फेल कर दिया जाता है, केवल 2,000 लड़के ही पास किए जाते हैं। इंटरव्यू के बाद फाइनल मेरिट बनती है और फाइनल मेरिट में इन 2000 में से भी 1000 लड़कों को फेल कर दिया जाता है और 1000 लड़के ही पास करते हैं। इस 1000 में भी जो टॉप आएंगे वो एसडीओ और आरएस और अच्छी अच्छी पोस्ट पर जाएंगे और जो नीचे आएंगे वो सबऑर्डिनेट सर्विस में जाएंगे। यहाँ ऐसा कुछ नहीं है। यहाँ आप देखेंगे कि यदि आपने फर्स्ट भी आ गए तो भी आपका वही, सेकंड आ गए तो भी वही, और लास्ट में आ गए आपका चयन हो गया तो भी आप उसके इक्विवेलेंट पद पर जाएंगे। तो देखिए आपके सामने कितना बड़ा अवसर है और लगातार मैं आपके लिए सेशन लेकर के आऊँगा कि आपको बचा हुआ जितना भी समय है इसमें अपने आप को कैसे बेहतर करेंगे। अब देखिए कंपटीशन कितना है आपके REET में, मुझे लगता है बिल्कुल भी कंपटीशन नहीं, बहुत कम स्तर का कंपटीशन। अब सर आप कहेंगे कि ये आपके लिए हो सकता है बिल्कुल भी कंपटीशन नहीं हो, हमारे लिए तो बहुत कंपटीशन है। देखिए बात करते हैं कितना कंपटीशन है। 8 लाख लोग हैं और 8 लाख में से 31,000 लोगों का चयन हो जाएगा, तो कोई ज़्यादा कंपटीशन नहीं है। यहाँ पर आपको कंपेरेटिवली आरएस से बात करें तो आरएस में 5 लाख में से 1000 का ही चयन हो जाता है और वो भी कई सारे स्टेप पार करने के बाद। लेकिन अंतिम स्टेप में यदि आपका सबऑर्डिनेट में चयन होता है तो भी दोनों का वेतनमान बराबर होता है, दोनों बराबर तनख्वाह लेते हैं। अब आगे देखिए किसके साथ आपका कंपटीशन है। यह बहुत महत्वपूर्ण चीज है कि आपका कंपटीशन किसके साथ है। आपका कंपटीशन या तो बीएसटीसी किए हुए, डीएलएड किए हुए लड़के लड़कियों के साथ है या बीएड किए हुए लड़के लड़कियों के साथ। जो already first grade second grade बन गए हैं वो तो आपके एग्जाम में बैठेंगे नहीं। लेकिन आरएस में देखो, आपको आरएस का जो एग्जाम देते हैं उनका आईएएस वालों के साथ भी कंपटीशन होता है, उनका डॉक्टरेट के साथ भी कंपटीशन होता है, उनका एमबीबीएस किया हुआ, बीटेक किया हुआ, आईआईटी किया हुआ, जो अपने अपने फील्ड के टॉपर है वो भी सिविल सर्विसेज में आते हैं, उनके साथ भी कॉम्पीट करना। यदि आप चाहते हैं कि आप आगे आरएस बने तो कंपेरेटिवली आपके लिए ये एग्जाम बहुत ही आसान है। इतना सारा करने के बाद आपकी रणनीति कैसी हो, इस पर भी हम लगातार सेशन लेकर के आएंगे। अब इतना इजी एग्जाम होने के बाद यदि किसी कारणवश आपका चयन नहीं होता है तो इसके लिए पूरे के पूरे आप स्वयं उत्तरदायी है, आप स्वयं उसके लिए जिम्मेदार रहने वाले। आप न तो परिस्थितियों को दोष दे सकते हैं, न आपके घर की कंडीशन को दोष दे सकते हैं, न आपका कुछ किसी और कारण को आप उसके लिए उत्तरदायी ठहरा सकते हैं। आप स्वयं उसके लिए जिम्मेदार रहेंगे। अब करना क्या है, पास कैसे करना है, इस पर हम अगले सेशन में बात करेंगे। लेकिन ये एग्जाम यहाँ पर आरएस में बात करें तो हम कई सारे जो आईएएस कर रहे हैं उनके साथ भी आपका कंपटीशन है, एमबीबीएस कर रहे हैं उनके साथ भी आपका कंपटीशन है, या जो टॉपर लोग हैं उनके साथ भी आपका कंपटीशन है। लेकिन दूसरी तरफ यदि हम बात करें आपके एग्जाम में बीएसटीसी या डीएलएड वालों के ही या फिर बीएड वालों के साथ ही कंपटीशन है। उसमें भी अधिकतर जो आपका कंपटीशन है वो फ्रेशर लड़कों के साथ है, है ना। तो ये एग्जाम यदि आपने थोड़ी सी स्मार्ट तरीके से थोड़ा सा ढंग से पढ़ा तो ये बहुत ही आसान एग्जाम रहने वाला है। अब आपको लगता है कि ये एग्जाम आसान है तो उसके लिए अपनी तैयारी में क्या क्या आपको रणनीतियां बनानी होगी, कैसे कैसे टेस्ट देने होंगे, इसके लिए हम लगातार आपके साथ सेशन लेकर के आएंगे। यदि आपको इस सेशन को थोड़ा सा भी आपको लगा कि हमारे लिए फ्रूटफुल था, हमारे लिए एंजॉयबल था, हमारी तैयारी को मैं मदद करने वाला है, तो आप इस सेशन को लाइक ज़रूर करें और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपके लिए ये सेशन कैसा रहा। और आपके आपको ये भी लगता है कि हमारे लिए कुछ इस प्रकार के और भी वीडियो लाए जा सकते हैं तो आप कमेंट करके ज़रूर बताएं ताकि आपके कमेंट के अनुसार, आपकी सुविधा के अनुसार, आपके मार्गदर्शन के लिए कुछ और वीडियो बनाया जाए। अब मैं आपको ये बताऊं कि यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि नोटिफिकेशन के माध्यम से हर जानकारी हम आपको आप तक पहुंचा सकेंगे। और इस सेशन को वाकई आपको मज़ा आया है तो लाइक ज़रूर करिएगा। अपनी तैयारी को बहुत बेहतर करते रहिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। Thank you very much.